एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसी गलतियाँ जिसकी वजह से हमारे घर में पैसा नहीं टिकता। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हम लुक आफ्टर करते हैं, ध्यान नहीं देते और जिसकी वजह से हमारे घर में पैसा नहीं टिकता और हमें पैसे से संबंधित बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। पैसे से नहीं, अगर हम मैं बात कहूँ तो हेल्थ से रिलेटेड भी आपको कहीं ना कहीं आपको ऐसा होगा कि आपको परेशानियाँ आने लगेंगी जिसकी वजह से आपका पैसा इमीडिएटली बहाएगा। क्योंकि जैसे अगर हमें हेल्थ का इशू रहता है तो कहीं ना कहीं पैसा भी हेल्थ पे लगता है। आर्थिक तंगी आपको आने लगेगी, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम होने लगेगी। तो कुछ चीज़ें आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इस चीज़ का अगर आप खास ख्याल रखेंगे तो आपको पैसे की कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ध्यान दीजिए, अगर आपको पैसे की कोई प्रॉब्लम है तो कहीं ऐसा तो नहीं ये जो आज गलतियां मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कहीं ऐसी कोई गलती आप लोग भी कर रहे हैं, तो आज का वीडियो बहुत ही ध्यान से देखेगा। बट उससे पहले जान लीजिए मैं कौन, मैं शालिनी गुप्ता, वास्तु कंसल्टेंट। नमस्ते आप सबको मेरा। आशा करती हूँ आप लोग घर में सब सही होंगे, मज़े में होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ है, आप यूं ही हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं वीडियो को लंबा नहीं करूंगी, मैं आपको बता देती हूँ जल्दी जल्दी वो चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगी जो गलतियां शायद आप लोग कर रहे होंगे और जो आपको नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इन गलतियों की वजह से कहीं ना कहीं आपका पैसा मतलब वेस्ट हो सकता है, यानी कि आपके पैसे की, आपको पैसे की तंगी हो सकती है, पैसे की कमी हो सकती है। सब, सबसे पहली चीज़ मैं आपको स्टार्ट करूँगी मेन गेट पे। मेन गेट पे आपको ध्यान देना है कि आपको किसी भी प्रकार का पानी नहीं रखना। मेन गेट पे कई बार लोग है ना पानी रख देते हैं, जिस वजह से जानवर आके पानी पीता है। तो आपने मेन गेट से थोड़ा सा दूर हट के रखना है। आप जानवरों के लिए पानी रखते हैं, बहुत अच्छी बात है, बट इतना ध्यान रखिए ठीक मेन गेट पे मत रखिए, मेन गेट से थोड़ा सा दूर हटा के रखिए। आपके मेन गेट के आसपास किसी भी तरह का पानी नहीं होना चाहिए। और अगर ऐसा पानी है, अगर आपके मेन गेट के आसपास पानी है तो प्लीज़ उसे बंद करवा दीजिए, क्योंकि फिनेंशियल जो ट्रबल होते हैं कहीं ना कहीं इसी वजह से होते हैं। दूसरी चीज़, मैंने बहुत सारे घरों में देखा है कि गणेश जी की मूर्ति लगाते हैं मेन गेट के ऊपर, यानी कि मेन डोर के ऊपर या मेन गेट के ऊपर गणेश जी की मूर्ति लगाते हैं, अंदर या बाहर आपने नहीं लगानी है। ऐसा करने से भी अपमान होता है और धन की हानि होती है। तीसरी चीज़ मैं आपको बोलूँगी, किचन में कभी भी बर्तन गंदे ना छोड़ें। मैं समझती हूँ कि सबके घर में मेड है और सुबह आती हैं मेड, उसके बाद बर्तन साफ़ करते हैं, बट इतना ध्यान दीजिए आपके जो बर्तन हैं उनको सिर्फ पानी से एक बार धुल के आप उसे किचन सिंक पे ही डाल सकते हैं। अच्छे से ना धोना चाहें आप, मैं ये नहीं कहती आप स्क्रबर से उनको अच्छे से धोइए, सिर्फ इतना कर दीजिए कि उनके अंदर से झूठे निकल जाए, पानी से उन्हें धो दीजिए ताकि गंदगी ना रहे, क्योंकि इससे अन्नपूर्णा माँ भी नाराज़ होती है और साथ ही साथ धन की हानि होती है, हमें धन का हानि होना स्टार्ट हो जाता है बहुत ही ज़्यादा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है कि आपको किचन में बर्तन गंदे नहीं छोड़ने हैं।
चौथी चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगी, बहुत से लोग हैं जो किचन में दवाइयाँ रखते हैं, तो किचन में दवाइयाँ रखने से आर्थिक तंगी आनी स्टार्ट हो जाती है। कहते हैं किचन में अन्नपूर्णा माँ वास करती है, तो उधर दवाइयाँ रखने से कहीं ना कहीं घर में बहुत सारे लोग हैं जिनको हेल्थ का इशू होता है। अगर आपको हेल्थ का इशू हो रहा है तो कहीं इसकी वजह आपके किचन में रखी हुई दवाइयाँ भी हो सकती हैं, तो आप उनको जल्दी से वहाँ पर हटा दीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी दवाइयाँ ऐसे कौन से जोन में हो जिससे आपको वो फ़ायदा करें, बल्कि आपको लगना स्टार्ट हो जाए, जल्दी जल्दी आपकी दवाइयों की आदत छूट जाए, तो वो है नॉर्थ ऑफ नॉर्थ ईस्ट, यानी कि एन एन ई। इस जोन में अगर आप रखेंगे तो जल्दी आप रिकवर कर जाएंगे और आपकी ये जो दवाइयाँ हैं जल्दी से आपको छूट जाएंगी। ठीक है, पांचवा उपाय मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो ये है, घर में कभी भी कांटेदार पौधे नहीं रखने चाहिए, इससे सुख शांति भंग हो जाती है। कांटेदार का मतलब है एलोवेरा प्लांट भी मैं बात कर रही हूँ, रोज़ प्लांट को छोड़ के बाकी सारे जितने भी कांटेदार प्लांट हैं या वो प्लांट जिनमें से दूध निकलता है या कुछ ऐसा लिक्विड निकलता है, वो चीज़ें आपको अपने घर में नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से आपके घर की सुख शांति ख़त्म हो जाती है, यानी कि सुख शांति भंग होती है। इस बात का ध्यान रखें। अगर आप लोग का ये क्वेश्चन आने वाला है कि मैम आप अपने बाहर के गार्डन में रख सकते हैं, तो नहीं, आपने अपने घर के गार्डन में भी नहीं रखना, चाहे बैकयार्ड में चाहे फ्रंट यार्ड में आपने नहीं रखने। यानी कि आपको ये कांटेदार जो पौधे हैं या जो जिनके अंदर से फ्लूइड निकलता है वो पौधे आपको अपने घर में नहीं रखने हैं। नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगी, अपने घर के बाथरूम और टॉयलेट के दरवाजे ज़रूर बंद रखें, क्योंकि ये वो जगह है जहाँ पे सबसे ज़्यादा नेगेटिविटी वास करती है। कि देखिए मैं आपको बताती हूँ, हमारे घर में पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी दोनों होती हैं। हमें करना है कि किस तरीके से पॉजिटिविटी को बहुत ज़्यादा करें और नेगेटिविटी को जल्दी से जल्दी ख़त्म करें। तो जो ज़्यादा से ज़्यादा नेगेटिविटी होती है वो हमारे टॉयलेट्स, बाथरूम या कोई अंधेरी वाली जगह या जहाँ पे सामान डंप किया होता है वहाँ पर होती है। तो डंप किए हुए सामान को हम मूव कर सकते हैं इधर उधर, तो वहाँ की नेगेटिविटी मूव हट जाएगी और पॉजिटिविटी मूव होना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अब इसी तरीके से टॉयलेट की नेगेटिविटी को कैसे ख़त्म करें? अगर हम उसके दरवाज़ों को हमेशा बंद रखेंगे तो हमारे घर में जो फिनेंशियल ट्रबल है वो ख़त्म हो जाएगा। आप देखेंगे, आप बस इतना करके जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, सिर्फ आप 40 डेज़ करके देखिए, आपको अपने घर में जो मनी इश्यूज हो रहे हैं ना, आपको एकदम इमीडिएटली आपको ना एक रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। साथ ही साथ अगर हेल्थ के ऊपर आपके पैसे खर्च हो रहे हैं या फिर आपकी आपको ना किसी भी तरीके का फिनेंशियल ट्रबल आपको महसूस हो रहा है, तो आप देखेंगे जल्दी से जल्दी आपको ना बहुत जल्दी रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। 40 डेज़ बहुत ज़्यादा बोल दिया, बट बहुत पहले ही आपको रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। बट कम से कम ऐसा हो सकता है कि आपको 40 डेज़ लग जाएं, क्योंकि कई बार बहुत घरों में बहुत सारी नेगेटिविटी होती है, तो उसको ख़त्म होने में कम से कम 40 डेज़ लगता है। मैं ये नहीं कहती आप ये सारी चीज़ें एक बार में ठीक कर दीजिए, पर धीरे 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 ये चीज़ों को ठीक करिए। अब जिस घर में, जिस कमरे में, लास्ट आखिरी चीज़ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिस कमरे में आप तिजोरी है जैसे आपकी या पैसा रखते हैं, उस कमरे में आपको कभी भी झाड़ू नहीं रखनी चाहिए। झाड़ू को हमेशा छुपा के रखें और उस कमरे में झाड़ू ना रखें और उस तिजोरी के पास पैसा भी ना रखें, क्योंकि कहते हैं कि अगर ऐसा होता है तो वो ड्रेन होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि जहाँ पैसे रखते हैं उसके पास पानी से रिलेटेड कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए, पेंटिंग नहीं होनी चाहिए, ब्लू कलर नहीं होना चाहिए या पानी नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं आपका पैसा जो है ड्रेन होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये थी छोटी छोटी गलतियाँ जिनकी वजह से हमारे घर का पैसा टिकता ही नहीं है। आप लोग प्लीज़ ध्यान दीजिए, अगर ऐसा है तो जल्दी से इन गलतियों को सुधारिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए tata bye bye, thank you friends.